हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप लोग? तो दिन है आज मंडे का और अभी सुबह के बज रहे हैं आठ और मैं अभी जा रही हूँ ब्रश करने के लिए। तो आज का जो ब्लॉग है वो मैं शुरू कर रही हूँ। हस्बैंड ऑफिस जा चुके हैं और मेरा बच्चा भी स्कूल जा चुका है। देन मैं उन लोगों को स्कूल और ऑफिस भेजने के बाद मैं अभी ब्रश करने लगी हूँ, क्योंकि सुबह सुबह मुझे ना टाइम नहीं मिल पाता है ब्रश करने के लिए। तो ब्रेकफास्ट वगैरह सब कुछ मेरा बन चुका है, लंच वगैरह दे दी थी और उसके बाद मुझे करनी है क्लीनिंग का काम। तो मैं सोची ना कि पहले ब्रश कर लेती हूँ, उसके बाद मैं शुरू करूँगी, मुँह में कुछ डाल लूँगी। कई बार ऐसा होता है ना कि मैं ब्रश करने के बाद एक दो बिस्किट खा लेती हूँ या फिर ड्राई फ्रूट्स खा लेती हूँ, चने खा लेती हूँ, फिर मैं अपना डस्टिंग क्लीनिंग का जो भी काम है ना वो शुरू करती हूँ। तो इसीलिए मैंने सुबह सुबह अभी आ, काम अपना भी शुरू करने वाली हूँ और सारा इनका काम, बच्चे का काम वो सब हो चुका था। देखिए मैं अपना घर दिखाती हूँ किस तरीके से रहता है इनको ऑफिस जाने के बाद और बच्चे के स्कूल जाने के बाद मेरा घर पूरा बिखरा रहता है। सुबह के टाइम मुझे समझ में नहीं आता है कि कहाँ क्या है, बस जल्दी जल्दी भागम भाग में जो भी चीज़ें फटाफट स्पीड के साथ करना होता है वो सब करती हूँ। तो जो रोटी बनाई थी चकला बेलन भी मैंने फूलने के लिए डाल दिया था। और किचन की आप हालत देख सकते हो, यहाँ पे चकला बेलन है, फ्रूट स्पर्श को दी थी एप्पल कट करके, तो यहाँ पे प्लेट में रखा हुआ है और सब्जी जो बनाई थी सब ऐसे ही पड़ा हुआ है मेरा किचन। तो पूरे आ, मैं कैसे क्लीनिंग करती हूँ इतने कम टाइम में, ओनली सिक्सटी मिनट में, तो वो मैं आपके साथ शेयर करूँगी। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं नीचे मेरे किचन की हालत एकदम बहुत ही ज़्यादा मैशी पड़ा हुआ है इस टाइम पे पूरा मेरा घर। और ये हम रात को कुछ ग्रॉसरी शॉपिंग करके आए थे तो वो है, तो वो मैं ना नेक्स्ट ब्लॉग में आपको दिखाऊंगी। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये मेरा जो हॉल है वो है, सोफ़ा की हालत, यहाँ पे दो दो ग्लास, एक मिल्क का ग्लास रखा हुआ है और एक रखा हुआ है पानी जो स्पर्श पिया था। ये है हॉल की हालत। तो इस तरीके से मेरा घर कुछ है इस टाइम पे। तो अभी बस मैं अभी जा रही हूँ इसको क्लीन करने के लिए। और क्लीनिंग वाली वीडियो देख के ना मुझे काफ़ी मोटिवेशन मिलता है और मुझे भी ऐसा लगता है कि मैं भी काम करूँ। तो होप अगर आप लोग ये वाली वीडियो देखेंगे तो आपके अंदर भी जोश आ जाएगा कि चलो भाई हम भी अपना घर क्लीन करते हैं। तो ये है मेरा बेडरूम। तो बेडरूम भी कुछ इसी तरीके से बिखरा बिखरा पड़ा हुआ है। तो चलिए अभी शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आज मैं बेडरूम से ही शुरू करती हूँ। तो यहाँ पे मैंने जो पिलो है उसको पहले कवर उसका मैंने ठीक किया और उसको मैं अभी साइड में रखूँगी। बेडशीट मैं चेंज नहीं करने वाली हूँ क्योंकि बेडशीट मैंने दो दिन पहले चेंज किया था और मुझे गंदा भी नहीं दिख रहा था। गंदा होता तो मैं इसको चेंज कर ही देती। तो मैं बस थोड़ा सा ठीक कर ले रही हूँ बेडशीट को। उसके बाद अभी भी ना फ़ोन आ गया था, ये मॉस्क्यूटो बैट इसको मैं चार्ज में लगा दे रही हूँ। तो फ़ोन आ गया था मम्मी जी का, तो मैं भी ना बात करने लगी थी और मैं सोचा कि चलो साथ ही साथ ना अपने घर के कामों को भी करने लगूँ, क्योंकि बैठ के फिर क्या काम करना, टाइम वेस्ट हो जाएगा और घर के काम करते करते भी हम बात कर सकते हैं। वैसे तो ब्लूटूथ वगैरह लगा के ही बात कर सकती थी, बट मेरा ब्लूटूथ ना ख़राब हो गया अभी। तो ये टॉवल वगैरह थे यहीं पे पड़े हुए थे, स्पर्श रात को लेके सोया था, टॉवल था मेरा, एक स्कार्फ है, तो वो मैं यहाँ पे फोल्ड कर ले रही हूँ और फोल्ड करके फटाफट मैं इसी रूम में अभी साइड में रख दूँगी, क्योंकि ये वाला जो स्कार्फ है ना अक्सर मैं नीचे जाती हूँ तो टॉप के साथ में इसको ले लेती हूँ।
इजी होता है और स्कार्फ लेना मुझे पसंद भी है, दुपट्टा उतना ज़्यादा मुझे सही नहीं लगता है। अगर मैं सूट पहनती हूँ तब ठीक है, लेकिन टॉप वगैरह के साथ स्कार्फ मुझे सही लगता है। तो बस बेडरूम बहुत अच्छे से ठीक हो चुका है और अभी मैं कूड़ा देने के लिए चली गई थी क्योंकि कूड़ा वाले भैया आ गए थे। कूड़ा देने के आने के बाद फिर मैं यहाँ पे हॉल की क्लीनिंग करने, इनका हेलमेट वगैरह सब कुछ यहीं पे रखा हुआ था तो उसको मैं ले जाके उसकी जगह पे रखी हूँ। एंड उसके बाद यहाँ पे मैं थोड़ा बहुत सोफ़ा वगैरह ठीक करूँगी। तो सबसे पहले मैंने कुशन हटाया और कुशन हटाने के बाद फिर मैं यहाँ पे सोफ़ा का कवर वगैरह ठीक कर ले रही हूँ। जो भी चीज़ें यहाँ पे थी सबको उसके जगह जगह पे ले जाके रख रही हूँ ताकि जो यहाँ का स्पेस है वो खाली हो जाए और मेरी जो क्लीनिंग है वो कंटिन्यू रहे। तो यहाँ पे मैंने ये सोफ़ा बड़ा वाला ठीक करने के बाद मैंने सारे कुशन को लगा लिए हैं और इनके कपड़े, मेरे कपड़े और स्पर्श के कुछ कुछ चीज़ें यहाँ पे सोफ़े पे पड़ी हुई थी सिंगल वाले सोफ़े पे। तो बस मैंने उसको हटाया और यहाँ पे स्पर्श का मैं स्लीपर ढूंढ रही थी क्योंकि उसका एक स्लीपर तो था, दूसरा स्लीपर यहाँ पे नहीं था। तो बस उसी लिए मैं ढूंढ रही थी और अभी मैं यहाँ पे ये सिंगल सोफ़ा जो है ना, इसको भी मैं साफ़ कर दे रही हूँ और टॉवेल की हेल्प से थोड़ा सा इसको मैं झाड़ भी दे रही हूँ। तो यहाँ पे डस्टिंग वगैरह करनी थी तो सबसे पहले यहाँ पे रात में ना बहुत तेज़ आंधी आई थी, जिसकी वजह से पूरा डस्ट डस्ट हो गया हमारा घर। तो मैं यहाँ पे सबसे पहले जो टीवी के नीचे टेबल है उसको मैंने साफ़ किया और यहाँ पे सोफ़ा वाला जो टेबल था उसको मैं साफ़ की। उसके बाद ये जो स्टूल है ना, इस पर ये ऊपर कल चढ़ के और कुछ बना रहे थे तो काफ़ी ज़्यादा गंदा हो गया था तो मैं कपड़ा भिगो के लेके आई हूँ और इसको मैं साफ़ कर रही हूँ क्योंकि ऐसे सूखे कपड़े से ये साफ़ नहीं होने वाला था। अगर हो जाता तो मैं उससे कर दी, बट मुझे गीले कपड़े से इसको साफ़ करना पड़ा है तो काफ़ी अच्छे से ये चमक गया है। उसके बाद मैं दूसरे वाले रूम में ना इस स्टूल को रख दे रही हूँ क्योंकि यहीं पे ये रखा हुआ था। देन यहाँ पे ये जो साइड वाला टेबल था ना, इसको भी मैं साफ़ कर ले रही हूँ क्योंकि डस्ट था। देन ये वाला जो आप ड्रॉवर देख रहे हैं ना, इसके ऊपर भी मैंने थोड़ा सा साफ़ कर लिया, वो भी गीले कपड़े से, क्योंकि गीला कपड़ा लेके आई थी तो मैं हाथों हाथ सब कुछ मैं सोची कि चलो एक बार मार ही देती हूँ ताकि जो मेरा टेबल वगैरह है ना, उसमें शाइनिंग आ जाए। तो कई बार डस्ट की वजह से ना अगर आप सिर्फ डस्टिंग करते हो तो नहीं हो पाता है, थोड़ा सा गीला कपड़ा पड़, करना पड़ता है या फिर आप कोलिन डाल के साफ़ करो। तो उसके बाद मैं अभी लेके आ गई हूँ झाड़ू। फिर से अभी कॉल आ रहा था तो मैं अभी कॉल लगा रही थी, बट मम्मी जी थोड़ा सा बिजी थी तो मैंने सोचा कि चलो बाद में बात करूँगी। तो यहाँ पे मैं अभी रूम में लगाने लगी हूँ झाड़ू और झाड़ू लगाने के साथ साथ मैं अभी कॉल भी लगा रही थी, बट मम्मी थोड़ा बिज़ी थी तो बोली कि मैं बाद में बात करूँगी, तो फिर मैंने मोबाइल को अभी रख दूँगी एंड फिर से मैं फटाफट फुल स्पीड के साथ अपनी क्लीनिंग में लग जाऊँगी। और सुबह सुबह जब भी मैं काम करती हूँ तो थोड़ा बहुत सॉन्ग तो बजा ही देती हूँ। तो अभी मेरे ओल्ड सॉन्ग चल रहे थे और मैं उसको सुन के करती हूँ ना काम, तो फटाफट होते जाते हैं और मन भी लगता है काम करने में, मतलब पता ही नहीं चलता है कि काम कैसे हो जाता है और सारा काम भी ख़त्म हो जाता है घर का। तो बस यहाँ पे सोफ़े के नीचे मुझे थोड़ा सा ना लग रहा था कि कुछ ना कुछ गिरा हुआ है, नमकीन वगैरह स्पर्श खाया था तो वो गिरा दिया था सोफ़े के नीचे नमकीन, तो वो मैं झाड़ू से अभी निकाल रही हूँ और बस झाड़ू लगाऊंगी, उसके बाद मुझे लगाना है पोछा। तो हाँ, ये मैं बता दूँ ना कि किचन की मैंने अभी कुछ भी किया नहीं है। सबसे पहले मैंने बेडरूम किया, हॉल की हूँ, क्योंकि मैं आज सोच रही थी ना कि किचन में झाड़ू पहले इधर की सब कुछ मैं क्लीनिंग कर लेती हूँ, डस्टिंग क्लीनिंग लास्ट लास्ट मैं आज किचन में जाने वाली हूँ। क्योंकि कई बार ऐसा होता है ना कि अगर आप डेली डेली यही काम करो तो थोड़ा सा बोरियत सा हो जाता है, तो ऐसे मैं ना थोड़ा सा चेंज कर लेती हूँ। कई बार मैं रूम से स्टार्ट करती हूँ, कई बार हॉल से स्टार्ट करती हूँ, कई बार मैं बाथरूम से क्लीनिंग स्टार्ट करती हूँ या फिर बाहर से भी। तो यहाँ पे मैं किचन में आ चुकी हूँ। सबसे पहले कढ़ाई खाली करूँगी, जो उसमें सब्जियाँ हैं उस सब्जी को मैं अलग बाउल में निकाल दूँगी और कढ़ाई को मैं डाल दूँगी वॉश होने के लिए। और जो भी चीज़ें हैं ना किचन में उसकी उसकी जगह पे रख दूँगी। सबसे पहले आप काम ये करो ना कि काउंटर टॉप की जो चीज़ें अगर आप खाली करते हो, सबसे पहले सोचो कि काउंटर टॉप हमें खाली करना है, तो वहाँ की चीज़ें हटाओ, आपका किचन ना खुद ब खुद जल्दी जल्दी मतलब खाली होने लगेगा और बर्तन जो है उसके जगह पे मैं लगा दे रही हूँ। और ऐसा लगेगा कि बहुत जल्दी जब आपका किचन है ना वो अरेंज हो गया है, बर्तन अरेंज हो गया है, सारी चीज़ें अरेंज हो गई है। तो यहाँ पर मैंने सारे बर्तन को लगा दिया, तो मेरा जो बास्केट है ब्लू वाला वो भी खाली हो गया है। और मैंने ये जो गैस स्टोव की जो जो ऊपर का स्टैंड है उसको भी मैंने वॉश करने के लिए डाल दिया है। उसके बाद स्क्रबर की हेल्प से मैं यहाँ पे करने लगी हूँ, डिश बार थोड़ा सा लगा के गैस को स्क्रब करने लगी हूँ। उसके बाद मैं अभी काउंटर टॉप को भी मैं कपड़े गीले करके और पोंछ ले रही हूँ और काउंटर टॉप वगैरह गैस सब कुछ मेरा साफ़ हो चुका है। उसके बाद जो स्टैंड है ना लोहे वाला जो गैस का है उसको भी मैं अच्छे से स्क्रबिंग कर ले रही हूँ और फिर पानी से धो दूँगी, क्योंकि इस पर कई बार ना दूध गर्म करते हैं तो गिर जाता है या फिर आटे वगैरह का सब्जी के छींटे आ जाते हैं, तो फिर मुझे स्क्रबिंग करना पड़ता है उसको। और then मैं यहाँ पे चकला बेलन भी धो ले रही हूँ क्योंकि मैं वो फूल चुका है। सबसे पहले जब मैं बनाई थी ना तभी मैंने उसको पानी में डाल दिया था, तो वो भी मैं धो दी हूँ, परात भी धो रही हूँ और जो बर्तन है सब कुछ मैं अच्छे से अभी कर लूँगी फटाफट से क्लीन। तो किचन का ऑलमोस्ट मेरा काम ख़त्म हो जाएगा, उसके बाद मैं यहाँ पे लगाऊँगी झाड़ू।
तो ये वाला एक सिंक का बर्तन खाली हुआ ना तो इस सिंक को मैं अभी हाथों हाथ साफ़ कर दूँगी। क्योंकि इससे क्या होता है ना कि दूसरा जो बर्तन है वो गंदा नहीं होता है, दूसरा वाला साफ़ करूँगी, मांज के मेसी में रखूँगी तो वो जल्दी से गंदा नहीं होता है, मुझे ठीक लगता है। एक जब सिंक खाली हो जाए तो उसको वॉश कर दो तो मुझे मतलब मेरा ये साफ़ करने का तरीका है, मुझे इस तरीके से ठीक लगता है, उस तरीके से मैं साफ़ सफाई करती हूँ। उसके बाद जो थोड़े से बर्तन हैं उसको मैं अभी थोड़ी देर बाद धोऊँगी। सबसे पहले मैं सोची कि झाड़ू लगा दूँ, क्योंकि नीचे पानी गिर रहा था ना तो फिर गीले हो जाएंगे तो फिर झाड़ू नहीं लग पाएगा। तो यहाँ पे आटा वगैरह निकाली थी ना तो ये काफ़ी ज़्यादा गंदा मुझे दिख रहा था, आज मेरा किचन काफ़ी गंदा हो गया है। तो बस मैं यहाँ पे झाड़ू लगाती रही हूँ। उसके बाद थोड़े जो बर्तन हैं उसको मैं फटाफट से साफ़ करूँगी। तो देखिए किचन से कितनी ज़्यादा गंदगी निकल रही है, लहसुन के छिलके, आटा, मतलब कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ गिरा ही रहता है। तो बस मैं अभी फटाफट से लगा लेती हूँ झाड़ू और थोड़ा देर मतलब पूरा ये जो काम है ना करने में मुझे घंटे लग जाते हैं, घंटे कभी घंटे से थोड़े से पाँच मिनट कम लगते हैं, मतलब आप मान के चलो ना कि घंटे में मेरा ये सारा जो काम है ना निपट जाता है। तो बस मैं यहाँ पे रूम में आ गई हूँ अभी झाड़ू लगाने के लिए और ये झाड़ू लगाते लगाते मैं सीधे सीधे पीछे आंगन में चली जाऊँगी और इधर ही मैं उठा लेती हूँ। उसके बाद यहाँ पे आ, रात में जो आंधी आई थी ना तो इधर भी बहुत डस्ट थे, तो जो आ, है ना वो बहुत ज़्यादा निकला था, जो बहारन हम बोलते हैं। एंड उसके बाद यहाँ पे मैं मोपिंग कर ले रही हूँ और हॉल में, रूम में सब कुछ मैं अभी मोपिंग कर ले रही हूँ। रूम में मैंने लगा दिया था, हॉल में लगाने के बाद फिर मैं उसके बाद किचन में कर लूँगी। और किचन से डायरेक्ट उसके बाद ना मैंने अभी कपड़े भी उठा के लेके आई हूँ और जो बर्तन थे वो भी मेरे वॉश हो चुके हैं। कपड़े मैं पीछे ही डाली थी तो वो सारे उठा के ला के मैं अभी रख दे रही हूँ रूम में। तो बस ऑलमोस्ट मेरा काम ख़त्म हो चुका है। और उसके बाद देखिए मेरा रूम कितना साफ़ सुथरा हो गया है और क्लीनिंग करने के बाद इस तरीके से कुछ मेरा घर रहता है। सुबह सुबह आपने देखा था कितना ज़्यादा मैशी दिख रहा था। तो ये है मेरा किचन और किचन के बाद यहाँ पे जो नीचे आप सामान देख रहे हैं ये मैं बाद में ठीक करूँगी क्योंकि आराम से बैठ के फुर्सत में करूँगी। और ये हो गया हॉल एरिया। तो पूरा जो मेरा घर घर है ना वो अच्छे से अरेंज हो गया है। देन मैं अभी नहा के आ चुकी हूँ और आज मैंने शैम्पू किया है नहाने के बाद, तो बाल तो अभी सूखेंगे तभी मैं इसको कॉम्ब करूँगी। तो थोड़ा सा मैंने ना तो ऑयल से भी वो कर लिया। नहाई थी तो कपड़े इधर रखे हुए थे तो इसको मैं ले जा रही हूँ मशीन में डालने के लिए और मैं साथ ही साथ मशीन भी चला दूँगी। तो उसके बाद ना मेरा नेल काफ़ी बढ़ चुका है, तो ये ब्लॉग आज का ही है। नेल काफ़ी बढ़ चुका है तो मैं उसको बैठ गई हूँ कट करने के लिए। तो मैं पैर के भी नेल कट करूँगी और हाथों में फिंगर के भी ना काफ़ी नेल मेरे बढ़ चुके थे। तो ब्लॉग आपको कैसा लगा आप लोग ज़रूर बताना। अगर अच्छा लगता है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना, लाइक करना, शेयर करना और कमेंट करना अच्छे अच्छे कि आपको ब्लॉग्स कैसे लग रहे हैं। मिलती हूँ नेक्स्ट ब्लॉग।